अलो फ्रेंज आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ग्रेवी की रेसिपी यह ग्रेवी इसमें आप मश्रूम डाल सकते हैं कोई भी कोफता डाल सकते हैं बॉयल किये हुए मतर और आलू भी डाल सकते हैं पनी डाल सकते हैं चलिए ग्रेवी बनाना स्टार्ट करते हैं एक पैन में मैंने 3 टेबल स्पून ओल लिया है अब उसमें डाला है एक चमच जीरा और एक बड़ा प्यास काटकर डाला है प्यास मैंने स्लाइस में काटा है प्यास को तोड़ा ब्राउनोंने देना है प्यास ब्राउन हो गया है अब उसमें डालना है लसुन, अधरप और हरीमेच मैंने उसमें थोड़े बादाम डाले हैं आप गाजू भी डाल सकते हैं अब डाले हैं तीन टमाटर दो टी स्पून खसखस डाली है गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है कमाटर को मीडियम फ्लेम पर तीन मिनट के लिए बूनना है अब उसमें डाला है मैंने आदा गलास पानी डकन लगा कर चार पांच मिनट के लिए लो फ्लेम पर रखना है अब टमेटो का कच्चा बन निकल गया है टमेटो सॉफ्ट हो गए है अब गैस की फ्लेम को बंद कर देना है अब इसको ठंडा होने देना है पूरी तरह ठंडा होने पर इसको मिक्सी में चला देना है मिक्सी में चला दिया है इस तड़ा की थिक पेस्ट बनानी है अब उसी पैन में एक चमच तेल डाला है और पोल गरब मसाला डाला है उसमें मैंने दालचीनी तेजपता लॉंग और इलहची ली है ये ग्रेवी में आप बहुत सारी सबजियां बना सकते हैं अब ग्रेवी के लिए जो पेस्ट तयार की है वो डालनी है लैस की फ्लेम को हाई और मीडियम के बीच रखना है अब उसमें डाली है हल्दी लाल मेच पाउडर सूखा धनिया पाउडर डाला है थोड़ा जीरा पाउडर डाला है और डाला है गरम मसाला सब मसाले अच्छे से मिक्स कर देने है गैस की फ्लेम को मीडियम और लो के बीच रखा है यह आप देख सकते हैं कुछ बादाम दिख रही है यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है ये थिक पेस्ट को पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाना है, मैंने इसमें देशी गी डाला है, अब बटर डाल सकते हैं, क्रीम डाल सकते हैं, बस अब इसमें डालना है, डेट गलास पानी, अब मैंने तेश पत्ता निकाल दिया है, आदा गलास पानी डालना है, अब ये ग्रेवी को आई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए बॉइल करना है, नमक डालना है, नमक डाल कर मिला देना है, अब ग्रेवी को पाँच मिनट के लिए बॉइल करना है, ये ग्रेवी इतनी जल्दी बन जाती है, ग्रेवी को पाँच मिनट हाई फ्लेम पर बॉइल करना है, फिर डखन लगा कर लो फ्लेम पर पाँच मिनट और रखना है, ये ग्रेवी को बनाने में तंद्रा से बीस मिनट लगते हैं, और इसमें आप मश्रूम्स एड़ कर सकते हैं, बॉइल किये हुए पीस एड़ कर सकते हैं, बॉइल किये हुए आलू एड़ कर सकते हैं, पनीर एड़ कर सकते हैं, ग्रेवी एक ही मेतोड से इसी तरीके से बनेगी बाकी सबजियां आप अपनी पसंद के हिसाब से डाल सकते हैं बॉइल किये हुए स्प्राउच भी डाल सकते हैं वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग